निम्रोलोजी नमबर फाइव इसे व्यक्ति बहुत अच्छे बिजनस्मेन होते हैं इन्हें अपनी लाइफ में बहुत अच्छी ऑपरचुनिटीज आती हैं पर कई बार जल्दबाजी में डिसीजन्स लेने की वजह से इन लोगों को नुकसान भी सहना पड़ता है पाँच नमबर वाले व्यक्तियों को हमेशा ये ध्यान लखना चाहिए कि कोई भी उपरचुनिटी उनके लाइफ में आती है या उनको कोई भी काम करना है उसे सोच समझ कर ध्यान से करना चाहिए हर काम में प्रॉफिट नहीं मिलता हर काम में फाइदा नहीं होता फाइदे नुकसान को तोल कर ही उस काम को करना चाहिए ताकि उनको नुकसान से बचा जा सके इसके इलावा पांच नमबर वाले लोगों के बहुत सारे दोस्त होते हैं ये लोग दोस्त जल्दी बना लेते हैं ऐसे लोगों को घूमना फिरना बहुत पसंद होता है पांच नमर वाले व्यक्तियों को जनरली घूमना फिरना, बाहर जाना, घर से दूर जाना बहुत पसंद होता है इसी के साथ साथ पांच नमर वाले बहुत ही लेजी भी होते हैं ये लोग किसी काम को हमेशा टालते रहते हैं इनहें अगर कोई काम दे दिया जाए तो हमेशा इनहें यही होता है कि इस काम को कल कर लेंगे, परसो कर लेंगे, इनहें अपनी यादत को बदल लेना चाहिए अगर जीवन में सक्सेस्फुल होना है, इसी के साथ साथ ये लोग अपना दिमाग बहुत यूज़ करते हैं क्योंकि इन्हें जीवन में बहुत सारी opportunities आती हैं बहुत काम करते हैं हमेशा motivated रहते हैं और अपना दिमाग भी बहुत जादा यूज़ करते हैं जिसकी वज़े से इनमें चिड़चिड़ा पन भी आ जाता है ये लोग कुछ चिड़चिड़े हो जाते हैं इसलिए इनको meditation regularly करनी चाहिए पांच नमबर रूल करता है mercury से mercury की जो दिशा है घर में वो होती है north अगर इन लोगों के घर के north में ये लोग plants लगा देते हैं money plant लगा देते हैं या धेरो plants अगर अपने घर के north में लगाते हैं और अपने घर का north सही करके रखते हैं तो निश्चित रूप से इनके जीवन में धेर सारी opportunities आती है और धेर सारा cash flow भी आता है अगर पांच नमबर वाले लोग अपने जीवन में अपने जीवन काल में एक पेड लगाएं एक पेड को लगाएं कहीं पर भी घर में लगाएं पार्क में लगाएं और उस पेड को पानी दे जैसे जैसे वो पेड बड़ा होता है जैसे जैसे उस पेड की जड़े मजबूत होती है वैसे वैसे इनकी life में growth आती ही रहती है और इन्हें कभी भी पीछे मुड कर नहीं दे झाल झाल